228 किलो सोना केदारनाथ से गायब कर दिया गया है।
228 किलोग्राम सोना आया कहाँ से?
विरोध करने के लिए और कांग्रेस के एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद जी को ऐसा बयान नहीं देना चाहिए।
धर्म है देश का अंग, इसे ना करो तुम तंग। नमस्कार, dilli24 के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं केदारनाथ मंदिर की। हाल फिलहाल में वहाँ पर दो मामले सबसे ज़्यादा हैं जो उग्र हो रहे हैं, जिनके लिए वहाँ पर धरने किए जा रहे हैं, वहाँ के व्यापारी मंडल जो है धरने कर रहे हैं। वो है पहला मुद्दा कि दिल्ली में केदारनाथ धाम का बनना और दूसरा मुद्दा सोने की चोरी का आरोप जो शंकराचार्य जी लगा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले जो हमारा मुद्दा है कि जो दिल्ली के बुरारी में जो मंदिर बनने जा रहा है उसे केदारनाथ धाम का नाम दिया जा रहा है। 10 जुलाई को पुष्कर सिंह धामी जो कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं, वो स्वयं आए थे यहाँ पर मंदिर पूजा करवाने के लिए, उद्घाटन करवाने के लिए। तो जब वो प्राण प्रतिष्ठा के लिए वहाँ पहुंचे तो उत्तराखंड की जनता उनसे कई भड़की हमें नजर आई। एक तरफ उत्तराखंड की जनता पूरी वहाँ पर केदारनाथ मंदिर के बाहर धरना प्रदर्शन कर रही थी, वहीं दूसरी तरफ पुष्कर सिंह धामी जो हैं यहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा का काम करवा रहे थे। ऐसे में जब वहाँ पर ये नारे लगाए गए जो आप देख सकते हैं, तो जैसा कि आपने देखा कि लोग नारे लगा रहे हैं कि धामी मुर्दाबाद मुर्दाबाद, जो कि वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। इन सभी चीज़ों को देखते हुए पुष्कर सिंह धामी ने मंदिर की कार्य समिति से बात कर और उन्हें आश्वासन दिलाया कि अब जो मंदिर जो दिल्ली में बनने जा रहा है उसका नाम केदारनाथ धाम नहीं होगा। लेकिन आप जैसा कि मेरी स्क्रीन पर पोस्टर्स देख सकते हैं, यहाँ पर साफ-साफ आप देख सकते हैं कि केदारनाथ धाम से ये जो पूरी जो बातें हैं कही जा रही हैं, पूरे स्लोगन है ये केदारनाथ धाम से जो है दिए जा रहे हैं। खैर, अभी पुष्कर सिंह धामी ने आश्वासन दिलाया है कि केदारनाथ धाम एक ही रहेगा और दिल्ली में केदारनाथ मंदिर या केदारनाथ धाम का नाम वहां पर नहीं आएगा, कुछ और नाम रखा जाएगा, जिसकी वजह से अभी मामले में वहां पर काफ़ी शांति देखने को मिल रही है। अब वही बात करते हैं जो कि काफ़ी कंट्रोवर्सी में चला था, शंकराचार्य जी का बयान। जैसा कि आप बयान मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं।
देखिए, प्रतीकात्मक केदारनाथ नहीं बन सकता है। हमारे यहाँ शिव पुराण में द्वादश ज्योतिर्लिंग का व्याख्यान किया गया है, बताया गया है कि बारह ज्योतिर्लिंग होते हैं। बारह ज्योतिर्लिंगों के जहाँ नाम बताए गए हैं वहीं पर उनका पता भी बता दिया गया है। जब पता साफ साफ बताया गया है कि ये यहाँ लोकेटेड है, तो आप उसका लोकेशन क्यों बदलना चाहते हैं, क्यों जनता को भ्रम में डालना चाहते हैं? आप भगवान के हजार नाम है, किसी नाम से स्थापना करके पूजा करिए, लेकिन केदारनाथ धाम दिल्ली में बनेगा, ये अनधिकार चेष्टा है और ये नहीं होना चाहिए। तो जब वहां पर घोटाला हो गया तो अब आप दिल्ली में केदारनाथ बना लोगे, वहां पर फिर दूसरा घोटाला करोगे। 228 किलो सोना केदारनाथ से गायब कर दिया गया है। ये कहाँ का नियम है? क्यों नहीं?
तो जैसा कि आपने बयान में देखा कि शंकराचार्य जी ने आरोप लगाया है कि 228 किलोग्राम सोना चोरी हो चुका है। अब इस सच को अगर हमें पूरा जानना है तो हमें थोड़ा पीछे चलना पड़ेगा। बात करते हैं सन 2022 की, जब मुंबई के एक बिजनेसमैन वहाँ पर 23.78 किलो सोना दान करते हैं और वो दान करने के बाद वहाँ पर वो स्वयं रहते हैं और पुरातत्व विभाग के दो लोग रहते हैं और 19 कारीगरों ने मिलके वहाँ पर तीन दिन में ये पूरा काम किया, जो कि वहाँ पर चांदी का वर्क हटा के उस पर सोने का वर्क करने का था। 2023 में वाइस प्रेसिडेंट संतोष त्रिवेदी, जो कि चार धाम मंदिर समिति के वाइस प्रेसिडेंट है, उन्होंने आरोप लगाया कि 23.78 किलो जो है सोना वहाँ से चोरी हो चुका है। लेकिन इस पर केदारनाथ की जो मंदिर समिति की है उसने पूरा अखंडन किया इसका कि ये सारे आरोप झूठ है। लेकिन इसी के बाद उन्होंने एक और आरोप लगाया कि 125 करोड़ रुपए की चोरी जो है केदारनाथ ट्रस्ट ने करी है और वहाँ के लोगों ने करी है, जिसमें बड़े-बड़े लोगों का हाथ बताया जा रहा था। लेकिन इस चीज़ का भी केदारनाथ समिति ने खंडन किया है। अब आपने जैसा कि मेरी स्क्रीन पे देखा कि किस प्रकार से जो है लोग शंकराचार्य का जो बयान था उस पर लोगों का रिएक्शन जो आ रहे थे, इसी पर केदार बद्री समिति के प्रेसिडेंट ने कहा है कि, कि जो शंकराचार्य जी हैं वो कांग्रेस के एजेंडे को फॉलो करते हैं, उसको बढ़ावा देते हैं, जो कि बहुत दुख की बात है।
अभी उनका एक बयान आया है कि केदारनाथ में सोना चोरी को लेकर के मैं स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद जी से अनुरोध करूँगा कि अगर उनके पास कोई तथ्य है तो तथ्य सामने लाएँ और वो किसी सक्षम अथॉरिटी के पास जाएँ, जाँच करने के लिए अनुरोध करें, हाईकोर्ट में जाएँ, सुप्रीम कोर्ट में जाएँ, जनहित याचिका लगाएँ, जाँच की मांग करें अगर उनके पास में कोई तथ्य है। केवल सनसनी पैदा करने के लिए, विरोध करने के लिए और कांग्रेस के एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद जी को ऐसा बयान नहीं देना चाहिए।
अब देखने वाली बात यह है कि जितने भी मैंने आपको चीज़ें दिखाई, जितने भी 2023 की हेडलाइंस मैंने आपको दिखाई, सब में तेईस दशमलव सात आठ के जी सोने का जिक्र हो रहा था। तो फिर 228 किलोग्राम सोना आया कहाँ से, जो कि शंकराचार्य जी कह रहे हैं कि चोरी हुआ है। अब इस पूरे जो वाक्य हुआ है इससे एक ही चीज़ सामने आ सकती है कि जितना हमारी रिपोर्ट में आपने देखा कि 228 किलोग्राम तो सोना था ही नहीं, तो वो चोरी कैसे हो सकता है। बात करें जो हमारा पहला मुद्दा था कि जो केदारनाथ मंदिर जो दिल्ली में बन रहा है, तो उसके लिए पुष्कर सिंह धामी ने आश्वासन जताया है कि उसका नाम kedarnath dham नहीं होगा। तो शंकराचार्य जी ने जैसा कि हमें बताया कि 228 किलोग्राम जो है सोना वहाँ पे था, लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक सिर्फ तेईस दशमलव सात आठ के जी जो है सोना वहाँ पर था, जिसका जो मतलब 2023 में जब आरोप लगा था तो समिति ने खंडन कर दिया था। उसके बाद जब यहाँ पर शंकराचार्य जी ने बताया तो इन सभी बातों से एक सवाल खड़ा होता है कि 228 किलोग्राम सोना आया कहाँ से, आया तो वो मिला क्यों नहीं। जब भारत सरकार ने उसकी पूरी पड़ताल करवाई तो उसके बाद जो रिपोर्ट सामने आई है, तो अब जितना कि मुझे लगता है, जितना कि देश की जनता भी चाहती है कि उस रिपोर्ट को पब्लिक कर दिया जाए। ऐसी और मज़ेदार खबरों के लिए बने रहिए dilli24 के साथ।